Assalam o Alaikum and welcome back. उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज हम powder base अप्लाई करने के टू ईजी मेथड्स आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो जल्दी से हम वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले अपनी स्किन प्रेप अच्छे से करनी है। तो यहाँ पर मैंने रोज़ वाटर अप्लाई किया है। आपको ये सभी रोज़ वाटर ये टोनर अप्लाई कर सकते हैं। उसको अप्लाई करने के बाद आपने पाँच मिनट के लिए जो है वो रेस्ट देने के लिए छोड़ देना है। अगर आपके पास पाँच मिनट नहीं है तो आप दो मिनट का रेस्ट ज़रूर दें। एंड then जो है वो आपने कोई सा भी प्राइमर अप्लाई करना है। तो यहाँ पे मैं लोरियल पेरिस का ये प्राइमर यूज़ कर रही हूँ। तो यहाँ पे इसको अच्छे से जो है वो आपने प्राइम कर लेना है अपने फेस को। मैंने पिछली वीडियोस में जो है वो मैंने फुल डिटेल के साथ स्किन प्रेप करना बताया हुआ है। तो आपने मुझे बताना है कि मैंने इस वीडियो में कौन सा पार्ट स्किप किया है। तो यहाँ पे मैंने फ़र्स्ट मेथड में जो है वो आप bridal base के लिए जो है वो हम बेस बना रहे हैं। तो सबसे पहले आपने कोई सा भी foundation लेना है। तो यहाँ पे मैं अपना मिक्स एंड मैच करके जो है वो एक customize foundation तैयार किया हुआ है। तो मैं वो अप्लाई कर रही हूँ। उसको अपने अच्छे से जो है वो अपने फेस पे अप्लाई करना है। तो आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से अप्लाई कर रही हूँ। उसके बाद जो है वो आपने एक टाइम ब्यूटी ब्लेंडर लेना है और उसको अच्छे से जो है वो आपने इसकी ब्लेंडिंग करनी है। अपने ब्लेंडिंग पर बहुत ज़्यादा फोकस करना है। आपकी ब्लेंडिंग से आपकी बेस जो है वो बहुत ही flawless बनती है। आपकी जितनी ब्लेंडिंग अच्छी होगी आपकी उतनी बेस लॉन्ग लास्टिंग और flawless बनेगी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारी बेस जो है वो ब्लेंड हो चुकी है। और उसके बाद जो है वो इसको फिक्स करने के लिए जो है वो हम powder base यूज़ करेंगे। और यहाँ पे मैं शेफर की ये powder base यूज़ कर रही हूँ। ये थ्री एक्स फुल कवरेज है और इसका एवरी कलर है और कुछ इस तरह की जो है वो इसकी पैकेजिंग होती है। और ये बिल्कुल पाउडर फॉर्म में होती है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बिल्कुल पाउडर फॉर्म में है ये। और उसके बाद जो है यहाँ पे मैं क्रिस्टीन का ये लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ। ये एवरी गोल्ड थ्री सिक्सटीन कलर है और आप जो है वो देख सकते हैं कि कुछ इस तरह का जो है वो ये लूज़ पाउडर होता है। और आप जो है वो उसके बाद यहाँ पे मैं लूज़ फेस शाइनर यूज़ कर रही हूँ, वो भी क्रिस्टीन का है। तो इसको हम ओपन करते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरह की जो है वो इसकी शाइन होती है। और शाइन जो है वो आप देख सकते हैं कि कितनी खूबसूरत लग रही है इसकी शाइनिंग। अब हमने इसको बनाना कैसे है, तो सबसे पहले जो है वो यहाँ पे मैं पाउडर यूज़ कर रही हूँ शेफर बेस का। तो आपने इतनी क्वांटिटी में जो है वो पाउडर अप्लाई करना है। एंड then यहाँ पे जो है वो मैंने लूज़ पाउडर अप्लाई किया है। यहाँ पे मैंने जो है वो एक मिस्टेक किया है, वो क्या कौन सी मिस्टेक की है वो आगे चल के आप लोगों को पता चल जाएगी। तो यहाँ पे मैंने जो है वो इसमें शाइनर ऐड किया। अगर आप और ज़्यादा शाइनर ऐड करना चाहें तो आप कर सकते हैं, बट जो है वो एक फेस के लिए इनफ है ये इतना शाइनर। तो आपने इसमें जो है वो rose water apply rose water add करना है। तो आप सिंपल वाटर से बनाना चाहें तो वो भी बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने रोज़ वाटर अप्लाई किया है, इसमें ऐड किया है और इसको अच्छे से जो है वो आपने मिक्स करना है। तो यहाँ पे मैं रियली शॉक्ड हो चुकी थी कि जो मिनरल बेस थी वो तो बहुत ज़्यादा अच्छे से मिक्स हो रही थी, बट जो मैंने लूज़ पाउडर अप्लाई इसमें ऐड किया है वो बिल्कुल भी मिक्स नहीं हो रहा था। मैंने इसको अच्छे से जो है वो मिक्स एंड मैच किया है। मुझे लगा है कि ये मिनरल बेस जो है वो थोड़ी सी कम है, तो मैंने थोड़ी सी और ज़्यादा ऐड किया है इसमें।
यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं इसको अच्छे से जो है वो मिक्स कर रही हूँ, बट ये मिक्स बिल्कुल भी नहीं हो रही। तो इसमें थोड़ा सा जो है वो मिनरल पाउडर मैंने और ज़्यादा ऐड किया है। और यहाँ पे मैं दोबारा से इसको अच्छे से जो है मिक्स कर रही थी, बट ये फिर भी ये पाउडर था, लूज़ पाउडर, वो बिल्कुल भी मिक्स नहीं हो रहा था। तो आपने यहाँ पे बिल्कुल भी गलती नहीं करनी, आपने थोड़ा सा जो है वो लूज़ पाउडर ऐड करना है। और जैसे तैसे करके मैंने जो है वो इसकी मिक्सिंग कर ली थी। तो यहाँ पे हमने इसको अप्लाई करना है। आप देख सकते हैं कि जो मिनरल बेस थी वो तो मिक्स हो चुके थे, बट जो लूज़ पाउडर था वो अभी भी मिक्स नहीं हुआ, अभी भी ऊपर ऊपर ही था जैसे कि। और उसके बाद जो है वो आपने इस तरह का स्पंज लेना है और इसको अच्छे से जो है वो अपनी इसकी ब्लेंड करनी है। अपने स्पंज को बिल्कुल गीला नहीं करना है, अपने ड्राई स्पंज लेना है और इसको अच्छे से जो है वो आपने इसकी ब्लेंडिंग करनी है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैं किस तरह से जो है इसको ब्लेंड कर रही हूँ। ये हमें हमारी बेस को लॉक करने के लिए जो है वो हम यूज़ करते हैं। और उसके बाद जो है वो आप कोई सा भी कम्पैक्ट पाउडर यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं ग्लैमरस फेस का कम्पैक्ट पाउडर यूज़ कर रही हूँ। उसको आपने अच्छे से जो है वो इसको इसके ऊपर जो है वो अप्लाई कर लेना है इसको बेस को लॉक करने के लिए। तो यहाँ पे हमारा फर्स्ट मेथड जो है वो रेडी हो चुका था। और उसके बाद जो है वो सेकंड मेथड में अपने हमें जो है वो party makeup के लिए बेस चाहिए है। तो हमें थोड़ी सी जो है वो ज़्यादा लेयर नहीं चाहिए हमें party makeup में। Party makeup में जो है वो बिल्कुल लाइट सी कवरेज होती है। तो यहाँ पे मैंने लाइट सी क्रिस्टीन की स्टिक अप्लाई की है। Powder base अप्लाई करने से पहले आपको इसे भी क्रिस्टीन की स्टिक या हांडी बेस या फाउंडेशन आपने लाजमी अप्लाई करना होता है। इससे आपकी बेस जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी बनती है अगर आप उसके ऊपर जो है वो powder base अप्लाई करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मैंने लाइट से जो है वो इसके ऊपर अप्लाई किया है powder base और इसको अच्छे से जो है वो आपने ब्लेंड करना है। और अगर आपको इस इससे भी ज़्यादा जो है वो कवरेज चाहिए होती है तो आप जो है इसके ऊपर और ज़्यादा अप्लाई कर सकते हैं। अदरवाइज़ जो है वो यहाँ तक आपके लिए party makeup base रेडी है। और इसके ऊपर जो है वो यहाँ पे मैंने कम्पैक्ट पाउडर से इसको अच्छे से सेट कर लिया है। आई होप आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आ रही होगी। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो आप लाइक, शेयर और कमेंट्स ज़रूर किया करें। तो यहाँ पे मैंने हाथ से जो है वो रब किया है, लेकिन बेस जो है वो अपनी जगह से बिल्कुल भी नहीं हिली। तो यहाँ पे हमारी बेस जो है वो रेडी हो चुकी है। और यहाँ पे अब नेक्स्ट बारी आती है हमारे लूज़ पाउडर टेस्ट करने की। तो यहाँ पे मैंने वाटर लिया है हाफ़ गिलास और इसको जो है वो हम इसमें लूज़ पाउडर ऐड करेंगे। तो यहाँ पे मैं क्रिस्टीन का लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ। अगर आपके पास भी इस तरह के लूज़ पाउडर हैं और आपको आप देखना चाहते हैं कि वो लॉन्ग लास्टिंग है या नहीं है, तो स्वेट प्रूफ हैं, तो आपने इस तरह से जो है वो उसका टेस्ट ज़रूर कर लेना है। तो यहाँ पे मैंने इसमें ऐड किया है और इसको अच्छे से जो है वो मैं मिक्स कर रही थी। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका लाइव रिजल्ट, ये पानी में बिल्कुल भी डिसॉल्व नहीं हो रहा था। ये वाटर जो पाउडर था वो बिल्कुल ऊपर ऊपर ही था। तो यहाँ पे मैं देख सक यहाँ पे मैं इसको अपने फेस पे भी अप्लाई करके आपको दिखा सकती हूँ। तो ये देखें आप जो है वो बिल्कुल पाउडर फॉर्म में है, ये बिल्कुल पानी में जो है वो डिसॉल्व नहीं हुआ। तो आपने इसको अच्छे से जो है वो देख सकते हैं कि इसका रिज़ल्ट कैसा है। और ये बिल्कुल लॉन्ग लास्टिंग और स्वेट प्रूफ है ये पाउडर। तो आपने ये जो है वो बाई ज़रूर कर लेना है समर में। तो इसको जो है वो मैंने अच्छे से ब्लेंड किया है। आई होप आप लोगों को समझ आ गई होगी। सो मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।